नमस्कार दोस्तों, जानते हैं हमारे पीछे ये डिजिटल बोर्ड पे आप क्या देख रहे हैं? ये india toaday की रिपोर्ट है, जहां आप सुनते हैं चुनाव में वादे किए जाते हैं दो दो करोड़ नौकरी के, लेकिन दो करोड़ नौकरी तो दूर की बात है, लेकिन लगभग दो करोड़ विद्यार्थी के जीवन के साथ खेल गया सिस्टम। आप यहां देखेंगे india toaday की रिपोर्ट है कि सत्तर paper leaks in seven years, one point seven crore aspirants affected. लगभग एक दशमलव सात करोड़ विद्यार्थी के जीवन के साथ खेला गया और अलग-अलग पंद्रह स्टेट में पिछले सात साल में सत्तर बार पेपर लीक हुआ एग्जाम में, एक दो बार नहीं। कई धरनाएं, कई विरोध हुए, एक बार एग्जाम हुआ, दूसरा बार हुआ, तीसरा बार हुआ, ये होते रहता है। और विद्यार्थियों का जो मामला है ना, ये फिर जाके कोर्ट में अटक जाता है। और उन बच्चों का, जो बच्चे ये सपना लेकर चलते हैं कि भाई हम इस एग्जाम को पास करेंगे, अब कुछ लोग आके ज्ञान देगा कि ज्ञान देगा सरकारी नौकरी एगो थोड़े है रे पगला, सरकारी नौकरी तो दो परसेंट लोग करता है, वो दो परसेंट में इतनी बड़ी सेंधमारी है, हम इसके लिए बात करने आए हैं। तो आप जरा सोच के देखिए कि पिछले सात साल में एक करोड़ सत्तर लाख विद्यार्थी के साथ खेला गया उसके जीवन के साथ। क्यों? क्योंकि व्यवस्था, सिस्टम लाचार है, मजबूर है। इसके वजह से बड़े-बड़े माफिया क्वेश्चन पेपर आउट कराने में सफल हो जाते हैं। और अब तो हद हो गया जब आप देखें कि नीट के एग्जाम को भी पेपर लीक करा दिया गया। मतलब ऐसा एग्जाम जिसको पास करके डॉक्टर बनना है, वह व्यक्ति जो डॉक्टर बन के आएगा, डॉक्टर, डॉक्टर बन के आएगा, जिसको क्या होगा कि कुछ ना पता रहेगा, जे पेपर खाली खरीद के एग्जाम दे के जाएगा, इसका मतलब है कि वो पढ़ने वाला बच्चा नहीं है। और उसके मां बाप ने पेपर खरीद कर उसको भेजने का कोशिश किया। चलो इस बार पकड़ा गया, जबकि पूरी सिस्टम इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं थी। एग्जाम हो जाने के बाद भी मानने के लिए तैयार नहीं थी। रिजल्ट के बाद ऐसा न रिजल्ट दिया जो फंस गया मामला, तब जाके ये सब बात पकड़ाया। और तो सोचिए कि अगर ऐसे स्टूडेंट निकल के जाते और फिर वही डॉक्टर न कहता है कि ऑपरेशन करते समय कैंची छोड़ देता है पेट के अंदर, वो कहां से आता है वो सब डॉक्टर। तो ये स्थिति अब आदमी ने इस लाइन को भी नहीं छोड़ा है, जिसे कहा जाता है कि भाई भगवान, धरती का भगवान है कौन, तो डॉक्टर। तो ये इतने बड़े कारोबार किए जाते हैं पूंजीपतियों और माफियाओं के द्वारा, और ये खेला जाता है आम विद्यार्थी के जीवन से।
दोस्तों, आपका क्या सोचना है और क्या कहना है? अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप भली भांति इस दर्द को समझ रहे होंगे। कमेंट करके जरूर बताइएगा। बस हम यही बताने आए थे कि दो करोड़ नौकरी तो नहीं मिला, लेकिन लगभग दो करोड़ के जीवन बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ा गया। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।